नमस्कार, Education Aapke Dwar चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कॉर्न लॉ क्या था, इसे समाप्त क्यों कर दिया गया, इसके क्या परिणाम हुए इत्यादि प्रश्न के उत्तर इस वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। 18वीं सदी के आखिरी दशकों में दशक 10 साल की अवधि को कहा जाता है। तो 18वीं सदी के आखिरी दशक में ब्रिटेन की आबादी तेजी से बढ़ने लगी थी, जिसके कारण से खाद्य पदार्थों यानी कि भोजन की तथा कृषि उत्पादों की मांग बढ़ने लग गई थी। जैसे जैसे शहर फैले और उद्योग बढ़ने लगे, कृषि उत्पादन की मांग बढ़ती चली गई और कृषि उत्पाद महंगे होने लगे। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे ही शहरों की संख्या, जनसंख्या में वृद्धि होती चली गई, वैसे वैसे भोजन, पानी इत्यादि आवश्यक खाद्य पदार्थों की मांग भी बढ़ने लगी और कृषि उत्पाद महंगे होने लगे थे। तो वहीं दूसरी तरफ बड़े भूस्वामियों ने लाभ कमाने के उद्देश्य से सरकार पर दबाव डाला कि मक्के के आयात पर पाबंदी लगा दिया जाए। जो बड़े भू-, भूस्वामी थे वे चाहते थे, इस स्थिति का फायदा उठाना चाहते थे, जिसके कारण से उसने सरकार पर दबाव डाला कि जो मक्के बाहर से खरीद करके लाए जाते हैं उस पर पाबंदी लगा दिया जाए। उनके दबाव में आकर सरकार ने मक्के के आयात पर जिन कानूनों के तहत पाबंदी लगाई थी उसे ही कॉर्न लॉ के नाम से जाना जाता है। इस कानून के लागू हो जाने से देश में खाद्यान्नों की कमी हो गई तथा उनकी कीमतों में भारी वृद्धि हुई। खाद्य पदार्थों की ऊंची कीमतों से परेशान उद्योगपतियों एवं स्थानीय निवासियों के विरोध के कारण ब्रिटिश सरकार ने कॉर्न लॉ को समाप्त कर दिया। माने इस कानून के लागू होने के पश्चात जब बाहर से खाद्य पदार्थ जब देश में नहीं आएंगे तो जिसके कारण देश में खाद्यान्नों की कमी हो जाएगी और खाद्यान्नों की कमी होने के परिणाम स्वरूप क्या होगा कि उनकी कीमतों में वृद्धि होगी और खाद्य पदार्थों की ऊंची कीमत जब होगी तो इससे लोग परेशान होंगे। उद्योगपति या स्थानीय निवासी भी अत्यधिक परेशान हुए और उन्होंने विरोध करना प्रारंभ कर दिया, जिसके कारण से ही ब्रिटिश सरकार ने कॉर्न लॉ को समाप्त कर दिया। कॉर्न लॉ के समाप्त हो जाने के बाद बहुत ही कम कीमत पर खाद्य पदार्थों को बाहर से मंगाया जाने लगा और खाद्य पदार्थों की लागत जो ब्रिटेन में पैदा होने वाले खाद्य पदार्थों से बहुत कम थी, जिसके कारण ब्रिटिश किसानों की हालत बिगड़ने लगी थी, क्योंकि वे आयातित माल की कीमत का मुकाबला नहीं कर सकते थे। विशाल भूभागों में खेती कर रहे किसानों ने खेती करना बंद कर दिया, जिसके कारण से हजारों लोग बेरोजगार होते चले गए और काम की तलाश में लोग या तो शहरों में या दूसरे देशों में जाने लगे थे। आशा करता हूँ इस वीडियो के मदद से आपने कॉर्न लॉ को जान लिया होगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।